नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Groww App के बारे में। Groww App एक डिजिटल ब्रोकर ऐप है। Stock Market में Investment या ट्रेडिंग करने के लिए आपका खुद का डीमेट एंड Trading account होना ज़रूरी है। डीमेट अकाउंट होता है जहां पे आपके शेयर्स डिजिटल फॉर्म में रखे जाते हैं और Trading account जो ये किसी ब्रोकर के साथ खुलता है जहां से आप शेयर्स खरीदते या बेचते हैं। डीमेट अकाउंट के लिए दो मेन कंपनीज हैं जो मैनेज करती है, CDSL और NSDL। तो उसके बारे में हमने ऑलरेडी वीडियोस में बात करी है, वो वीडियोस आप चेकआउट कर सकते हैं। ये था बेसिक इंट्रो कि डीमेट एंड Trading account क्या होता है और Groww App क्या है। Groww App एक डिजिटल ब्रोकर है जिसके थ्रू आप डीमेट एंड Trading account की सर्विसेज ले सकते हैं और Stock Market में Investment या ट्रेडिंग जर्नी की शुरुआत कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम ग्रो से रिलेटेड पूरा इंटरफेस दिखाएंगे कि किस तरीके से आप ग्रो पे अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे, किस तरीके से आप शेयर्स उसमें फंड्स ऐड करेंगे, किस तरीके से फंड्स विड्रॉ होते हैं, कितना समय उसमें लगता है, किस तरीके से शेयर्स बाय किए जाते हैं और कितने तरीके होते हैं शेयर को बाय करने के, मार्केट प्राइस पे, लिमिट प्राइस पे या जीटीटी ऑर्डर क्या होते हैं उसके बारे में भी आप बात करेंगे, किस तरीके से आप सेल कर सकते हैं, किस तरीके से इंट्राडे के स्टॉक्स खरीदे जाते हैं, वो सारी आपको लाइव वीडियो इसके अंदर दिखाई जाएगी। और वो ये सारी की सारी चीज़ें बेसिकली फोकस रही हैं किस तरीके से आप फ़ोन से Groww App को मैनेज करेंगे। ग्रो का पूरा इंटरफेस आपको दिखाया जाएगा, किस तरीके से आप अपनी कंपनीज को सर्च कर सकते हैं या म्यूचुअल फंड को सर्च कर सकते हैं और उनके प्रीवियस आंकड़ों को भी देख सकते हैं कि कंपनी ने कैसा परफॉर्म किया है। तो Groww App से रिलेटेड पूरा इंटरफेस आज की इस वीडियो में आपको दिखने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। इसके बावजूद आपको ग्रो से रिलेटेड कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, कौन सा स्टॉक पिक करना है उसके लिए तो आपको बहुत सारी वीडियोस देखनी पड़ेंगी, बट ग्रो एप्लीकेशन से आप प्रॉपर फैमिलियर हो जाएंगे कि किस तरीके से उस एप्लीकेशन को Use करना है और किस तरीके से आप फंड ऐड करते हैं, फंड विड्रॉ करते हैं, शेयर्स खरीदते हैं, शेयर बेचते हैं, वो सारी चीज़ें आपको आज की इस वीडियो में मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक Stock Market में Investment करना शुरू नहीं किया या कर रहे हैं और ग्रो में आपका अकाउंट नहीं है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, चाहे तो लिंक पे क्लिक करके अपना ग्रो में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आप चलते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस पे कि किस तरीके से ये सारी चीज़ें होंगी।
सबसे पहले हम सीखेंगे किस तरीके से आप ग्रो पे अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे। तो ग्रो पे अकाउंट क्रिएट करने के लिए हमने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है Groww App का, साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करते हैं तो आप सीधे प्ले स्टोर पे पहुंच जाएंगे, वहाँ से आपको आपको डाउनलोड कर लेना है। हम डाउनलोड कर लिया, अब ओपन करेंगे आपको। ऐप को ओपन करने के बाद वो आपको साइन अप के लिए कहेगा, तो साइन अप आप चाहे तो अपने मोबाइल नंबर से या ईमेल आईडी से साइन अप कर सकते हैं। मैं रेकमेंड करूँगा अपनी ईमेल आईडी से आप साइन अप करें, उसके बाद मोबाइल नंबर भी लिंक कर दें। जैसे ही आप ये दोनों डॉक्यूमेंट्स फिलअप कर देते हैं यानी साइन अप कर लेते हैं, उसके बाद आपसे वो मांगेगा कुछ बेसिक केवाईसी डॉक्यूमेंट। तो आपको केवाईसी करनी होगी तो उसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, उसको पेन डाउन कर ले। सबसे पहले आपको चाहिए होगा आपका पैन कार्ड और दूसरा चाहिए होगा आपका आधार कार्ड। आधार कार्ड अगर मोबाइल नंबर से लिंक होगा तो ईजीली आप 10 मिनट के अंदर अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अगर लिंक नहीं है नंबर तो आपको सबसे पहले अपना नंबर लिंक करवाना है, उसके बाद ही आप बाकी का प्रोसेस पूरा कर पाएंगे। क्योंकि अगर फिजिकल फॉर्म में आपको फिर भेजना पड़ता है, अगर आपका नंबर लिंक नहीं है तो आपको फिजिकल फॉर्म में डॉक्यूमेंट्स भेजने होंगे ग्रो के ऑफिस में, तो इसमें ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो उससे बेटर रहेगा कि आप अपना नंबर लिंक करवा लें। नंबर आपने लिंक करवा लिया है और आपके पास पैन कार्ड है, आपके पास अकाउंट है, तो इन तीन डॉक्यूमेंट्स की मदद से आप सिंपली अपना ग्रो पे अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, वो भी 10 मिनट के अंदर में। तो ये सारे प्रोसेस कर लेने हैं आपको, 10 मिनट के अंदर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद 24 से 48 घंटे के अंदर डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के बाद ग्रो टीम आपको आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड दे देगी। पासवर्ड रीसेट करने के बाद सिंपली आप लॉगिन करेंगे, उसे हम देखते हैं।
तो जैसे ही आपका यूज़र आईडी पासवर्ड आपको मिल जाएगा तो यहाँ पे मैं आ चुका हूँ ग्रो एप्लीकेशन के ऊपर। मैंने अपना यूज़र आईडी पासवर्ड ऑलरेडी डाला हुआ है, तो आप अपना डाल लें और लॉगिन कर लें। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखेगा, जहाँ पे सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा एक्सप्लोर डैशबोर्ड और नीचे स्टॉक्स, मार्केट इंडेक्सेस दिख रहे होंगे यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी, सेंसेक्स, इसके साथ साथ यहाँ पे इंट्राडे, आईपीओ, एफएनओ की भी चीज़ें दिख रही होंगी, टॉप गेनर्स जो है आज के वो दिख रहे होंगे, माई वॉच लिस्ट दिख रही होगी कौन कौन से मेरे स्टॉक में वॉच लिस्ट है, स्टॉक इन न्यूज़ कौन से है, टॉप लूजर्स कौन से। तो ये बेसिक इंटरफेस दिखा रहा है स्टॉक्स के अंदर आपका, जैसे ही आप ओपन करते हैं Groww App को। अब कोई भी स्टॉक आपको सर्च करना है तो सिंपली आपको सर्च वाले पे क्लिक करना है। मैं यहाँ वोडाफोन आइडिया सर्च कर रहा हूँ, ऑलरेडी सर्च है। आप कोई भी नाम डालेंगे तो सिंबल नाम डालना होगा आपको, वो पहले आप गूगल पे चेक कर लीजिए क्या सिंबल है उस स्टॉक का, उसके बाद यहाँ पे आके सर्च कर लीजिए। तो यहाँ पे वोडाफोन आइडिया के कुछ डिटेल्स दिखा रहे हैं कि 52 वीक लो क्या है, 52 वीक हाई क्या है, टुडे का लो क्या है, टुडे का हाई क्या है, कितना बाइंग सेलिंग चल रहा है इस स्टॉक के अंदर इस पर्टिकुलर डे में। तो वो सारी डिटेल्स आपको स्टॉक से रिलेटेड मिल जाएगी। क्या न्यूज़ चल रही है उस स्टॉक की वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब हम बैक करते हैं इसको। बैक करने के बाद सिंपली अब हम यहाँ पे इसको क्लिक करते हैं दोबारा से। अब हम देखेंगे कि किस तरीके से इसको वॉच लिस्ट में क्रिएट करना है। तो यहाँ पे जो प्लस का निशान था वहाँ पे मैंने कर दिया। अब ये स्टॉक मेरी वॉच लिस्ट में आ चुका है। तो यहाँ माई वॉच लिस्ट में आपने देखा। अब हम नई वॉच लिस्ट क्रिएट करके दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे न्यू वॉच लिस्ट मैं क्रिएट कर रहा हूँ एफ एम सी जी सेक्टर की, यानी फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स की। सर्च के ऑप्शन पे जाके क्लिक करेंगे और उसी से रिलेटेड एक स्टॉक को हम ढूंढेंगे जो कि है मैरिको। ये एक पैराशूट ऑयल आपने Use करते होंगे तो वही कंपनी का नाम मैरिको है, और भी बहुत सारे ब्रांड्स हैं इसके। तो अब ये पैराशूट को हमने मैरिको को कर लिया। अब देखिए एफ एम सी जी सेक्टर के अंदर मैरिको स्टॉक आ चुका है हमारे उच्च वॉच लिस्ट के अंदर। अब हम दूसरा स्टॉक इसी वॉच लिस्ट के अंदर क्रिएट करेंगे, वो है H U L Hindustan Unilever. उसको भी हमने प्लस कर दिया। वॉच लिस्ट को हम देखेंगे तो वॉच लिस्ट को आप देखेंगे तो दोनों स्टॉक्स हमारे आ चुके हैं। तो इस तरीके से सिंपली आप अपना वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। तो वॉच लिस्ट क्रिएट करने के बाद आप सीधा चलते हैं हम डैशबोर्ड की तरफ स्टॉक्स के। तो स्टॉक्स के डैशबोर्ड में जाके कौन कौन से शेयर्स मैंने ले रखे हैं वो सारे शेयर्स यहाँ पे शेयर्स शो कर रहे हैं। ट्राइडेंट के तीन शेयर्स है, I F C के तीन शेयर्स हैं, वोडाफोन आइडिया के तीन शेयर्स यहाँ पे अवेलेबल है। अब हम सीखेंगे कि किस तरीके से बाय या सेल करते हैं स्टॉक्स को। इसी के साथ म्यूचुअल फंड को भी हम देख लेते हैं एक बार। म्यूचुअल फंड पे हम क्लिक करेंगे, जैसे नीचे स्टॉक्स था तो नीचे म्यूचुअल फंड भी आ रहा है। यहाँ एक्सप्लोर फंड्स में आ रहा होगा तो पॉपुलर फंड्स भी यहाँ पे दिए हुए हैं, जैसे आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल का फंड है, एक्सिस है, टाटा है, यहाँ पे प्रयागराज है। तो इन तरीके के बहुत सारे फंड्स हैं। और नीचे आप करेंगे ऑल म्यूचुअल फंड्स पे जाके देख सकते हैं किस स्टॉक ने यानी किस म्यूचुअल फंड ने कितना रिटर्न दिया है कितने ईयर्स के अंदर। जैसे यहाँ पे व्यू ऑल पे आप क्लिक करेंगे तो आपको सारे के सारे म्यूचुअल फंड्स की लिस्ट मिल जाएगी। अब इनको आप चाहें तो अपनी सहूलियत के हिसाब से चेक कर सकते हैं। मैं इसको बात के लिए छोड़ता हूँ। और यहाँ पे भी आप वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं।
मैं कभी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट नहीं करता हूँ तो मैंने वॉच लिस्ट क्रिएट नहीं करी है क्योंकि मैं डायरेक्ट स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता हूँ। बट अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप डायरेक्ट म्यूचुअल फंड के थ्रू भी जा सकते हैं। यहाँ डैशबोर्ड में कोई भी म्यूचुअल फंड नहीं आ रहा क्योंकि मैंने किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट नहीं। अब हम आ गए अपने डैशबोर्ड के ऊपर। अब हम यहाँ पे सेल करके दिखाएंगे आपको वोडा आइडिया का शेयर। तो यहाँ पे हमने वोडा आइडिया का शेयर सेलेक्ट कर लिया, तीन शेयर अभी मेरे पास पड़े हुए हैं। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट करने के बाद आगे प्रोसेस कर रहे हैं। अब यहाँ डिलीवरी दिखा रहा है, डिलीवरी में मेरे पास तीन शेयर्स अवेलेबल है। कितने शेयर्स मेरे को बेचने हैं वो मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ। तो मेरे को अभी फ़िलहाल एक ही शेयर बेचना है तो मैंने वो डाला। आप एन एस सी से बेचना चाहते हैं बी एस सी से, वो सिलेक्ट कर सकते हैं। प्राइस आपको क्या करना है वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, लिमिट पे करना है वो भी कर सकते हैं, यानी कि किसी पर्टिकुलर प्राइस से बेचना है। बट मेरे को जल्दी बेचना है तो मैंने यहाँ पे मार्केट सेलेक्ट कर लिया। अब इसको हमको वेरीफाई करना होगा सेल्स को। डिलीवरी इंटरडे तो आपने पहले ऊपर देख लिया है, तो अब वेरीफाई सेल करने के लिए हम क्लिक करेंगे इसके ऊपर और ये हमको ले जाएगा एन एस डी एल की वेबसाइट के ऊपर। तो अब यहाँ पे वेरीफाई करना होगा भाई, टी पिन के साथ साथ ओ टी पी भी चाहिएगा। तो टी पिन मैंने ऑलरेडी मेरे पास है और आपको भी आपके मेल पे मिला होगा। तो यहाँ हम टी पिन डाल देते हैं, टी पिन डाल दिया और वेरीफाई करेंगे। और वेरीफाई यहाँ हो चुका है। ओ टी पी गया होगा ईमेल आईडी पे, साथ ही साथ फ़ोन नंबर पे भी। तो ओ टी पी हम यहाँ पे फिलअप कर देते हैं। ओ टी पी हमने यहाँ पे फिलअप कर दिया है। अब सीधे वेरीफाई करेंगे। सॉरी, गलत ओ टी पी आ चुका है। अब हमने वेरीफाई किया तो यहाँ वेरीफाई करने के बाद थोड़ा सा ये टाइम ले रहा है, बट हो चुका है। अब वेरीफाई हो चुका है, अब चाहे तो हम सेल कर सकते हैं। हम जैसे सेल पे क्लिक करेंगे सेल हो जाएगा ये। तो यहाँ हमने सेल पे क्लिक करा, सेल सक्सेसफुल शेयर्स मैंने एक बेच दिया डिलीवरी टाइप में। अगर ऑर्डर डिटेल पे आप क्लिक करेंगे तो और भी बहुत सारी डिटेल इससे रिलेटेड आपको मिल जाएगी। जैसे सेल किया है मैंने, डिलीवरी किया है, रेगुलर किया है, मार्केट प्राइस पे किया है और जिस प्राइस पे सेल आउट हुआ है वो है आठ रुपये सत्तर पैसा एन एस सी के ऊपर सेल हुआ है। अब हम चलते हैं, आपको बाय करके दिखाते हैं कि किस तरीके से शेयर्स को बाय करते हैं। तो यहाँ मैं डायरेक्ट सेलेक्ट कर ले रहा हूँ वोडा आइडिया का शेयर ही। उसके बाद यहाँ पे हम क्लिक करेंगे बाय पे। सारी चीज़ें मैंने पहले भी आपको दिखाई है। तो यहाँ मेरे को एक क्वांटिटी मैं खरीद के दिखा रहा हूँ डिलीवरी के अंदर आपको। यहाँ पे मैंने एक क्वांटिटी खरीदी और ये फटाक से बाय हो गया। तो अब देख सकते हैं मेरे पास दोबारा से क्वांटिटी आ चुकी होगी तीन, क्योंकि मैंने पहले एक सेल भी किया था बट दोबारा ख़रीद भी लिया एक स्टॉक। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से इंट्राडे में आप खरीद सकते हैं। तो इंट्राडे में मैं एक क्वांटिटी डाल रहा हूँ तो आप देखिए तीन रुपये अट्ठावन पैसा ही सिर्फ मेरे से मांग रहा है, जबकि करंट प्राइस आठ रुपये सत्तर पैसा है वोडा आइडिया का। तो ये मैंने आपको एक टाइप करके दिखाया कि एक शेयर आपको कितने में मिल सकता है। यहाँ पर तीन रुपये में मेरे को ये पड़ा सिर्फ इंट्राडे के अंदर। डन। अब यहाँ पे इंट्राडे में हमने खरीद लिया स्टॉक। अब इसके बाद सीधे आप देख सकते हैं डैशबोर्ड के अंदर equity intraday position, Voda Idea का पोजीशन मैंने ले रखा है। अब मैं चाहूँ तो इससे एग्जिट कर सकता हूँ। फिलहाल तो मेरे को कोई प्रॉफिट और लॉस नहीं हो रहा, बट मैं यहाँ पे सेल करना चाहता हूँ, यानी इंट्राडे को अपने अपनी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ करना चाहता हूँ। तो मैंने यहाँ पे जैसे सेलेक्ट किया। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें और देख सकते हैं आप कि इंट्राडे के अंदर आपको अच्छा खासा मार्जिन मिलता है। आपके पास शेयर्स नहीं है, मेरे पास जैसे तीन ही शेयर है टोटल मिला के, बट इंट्राडे में तो एक ही है, बट मैं चाहूँ तो दस शेयर सेल कर सकता हूँ वोडा आइडिया के इंट्राडे के अंदर। तो इंट्राडे के अंदर आप गिरते हुए मार्केट से भी और बढ़ते हुए मार्केट से भी पैसा कमा सकते हैं। यहाँ दस शेयर्स के लिए मेरे को सिर्फ अट्ठाईस रुपये देने की ज़रूरत पड़ती है, यानी थ्री एक्स का अप्रोक्सीमेटली मार्जिन मिल जाता है हमें ग्रो के थ्रू। तो ये एक अच्छा फीचर है जो ग्रो दे रहा है और बहुत सारे ब्रोकर और भी देते हैं इस चीज़ को, बट यहाँ पे मेरे को ऐसा कुछ नहीं करना है।
तो मेरे को सिंपली यहाँ पे अपना क्लिक करूँगा कि एक यहाँ पे करता हूँ और सीधे सेल पे क्लिक करूँगा। जैसे सेल पे क्लिक करेंगे सेल हो चुका है सक्सेसफुल। तो मैंने जो इंट्राडे में एक शेयर खरीदा था वो बेच भी दिया, तो यहाँ मेरी पोजीशन स्क्वायर ऑफ हो गई। आपको स्क्वायर ऑफ करने देना चाहिए सवा तीन बजे तक, वरना ऑटो स्क्वायर ऑफ के Charges आप पे लग जाते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव पैसे का मेरे को यहाँ पे लॉस हुआ इंट्राडे के अंदर। तो आपने देखा कि किस तरीके से इंट्राडे में भी स्टॉक्स खरीदे या बेचे जा सकते हैं और कैसे इक्विटी में इन स्टॉक्स खरीदे या बेचे जा सकते हैं। अब हम यहाँ चलते हैं एफ एन ओ में। एफ एन ओ बेसिकली मैंने इसमें एक्टिवेट नहीं किया है, अगर आप चाहें तो एक्टिवेट कर सकते हैं। उसके लिए आपको डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, वो नोट डाउन कर लीजिए, यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। इन डॉक्यूमेंट को सबमिट करना होगा आपको account opening के बाद, या आप account opening करते वक्त भी कर सकते हैं। उसके बाद ही आपका एफ एन ओ खुलेगा। अब हम चलते हैं इसके डैशबोर्ड की तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नाम ले किस तरीके से ऐड मनी करेंगे, अब उसको सीखते हैं हम। यहाँ पे यहाँ पे ऐड मनी पे क्लिक किया है हमने। अब जो भी फंड हमको ऐड करना है, सपोज मेरे को यहाँ पे सौ रुपये ऐड करना है, तो मैंने यहाँ पे ऐड मनी पे क्लिक किया। अब ये मेरे को डायरेक्ट लेके जाएगा मेरे यूपीआई ऐप्स के ऊपर। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सिक्योरिटी रीजंस की वजह से उनको ब्लर कर दिया। तो यूपीआई ऐप पे जाने के बाद आपके पास ऑप्शंस रहते हैं कौन से से पेमेंट करना चाहते हैं। मैंने फ़ोनपे से किया है, तो ऑनगोइंग पेमेंट चल रहा है यहाँ पर, और ये हो चुका है पेमेंट सक्सेसफुल। कोटक बैंक से मेरा पैसा कटा है और सौ रुपये मेरा बैलेंस यहाँ पे आ चुका है groww app के ऊपर। तो इस तरीके से सिंपली आप फ़ंड को ऐड कर सकते हैं ईजीली, वो भी मिनट के अंदर होता है। अब हम दोबारा से क्लिक करेंगे अपनी फ़ोटो के ऊपर और हम विड्रॉ करेंगे। ये दूसरे दिन की बात है, क्योंकि जो भी फंड आप ऐड करते हैं वो नेक्स्ट डे अवेलेबल होता है विड्रॉ के लिए। तो कुछ शेयर खरीदे थे, उसको माइनस करके कुछ ही पैसे मेरे पास पड़े हुए हैं वापस, तो मैं इनको विड्रॉ करूँगा। अब मैंने यहाँ पे विड्रॉ ऑल पे क्लिक किया, अपने को अपना पिन डालना होगा, तो मैं यहाँ पे अपना अंगूठा लगा देता हूँ। तो मैंने अंगूठा लगा दिया है। अब ये सक्सेसफुली विड्रॉ यहाँ पे दिखा चुका है। अब कब ये विड्रॉ होके अमाउंट बैलेंस में आएगा वो भी यहाँ पे शो कर रहा है, एक्सपेक्टेड 24 अगस्त 10 AM। ये वीडियो बहुत पहले रिकॉर्ड हुई थी, बट इसको एडिट करने में ज़्यादा टाइम लगेगा क्योंकि इस बीच में बहुत सारी वीडियोस को मेरे को और बनाना था। तो इस तरीके से सिंपली आप इसको विड्रॉ भी कर सकते हैं। आप चाहे तो कैंसिल विड्रॉ भी कर सकते हैं। अगर आपको पैसा नहीं निकालना, कोई और स्टॉक में आपको चाहते हैं कि आप invest करें या उस पैसे को उसी में रहने देना चाहते हैं, तो वो भी कर सकते हैं। तो वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल रह जाएगी। अब यहाँ पे हम देखते हैं ऑल ऑर्डर्स के ऊपर। तो यहाँ सिंपली यहाँ से ही आप सारे ऑर्डर्स को ट्रैक कर सकते हैं। आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इक्विटी के अंदर आपने क्या बाय सेल किया है, जितना भी प्रीवियस डेटा देखना आप सब देख सकते हैं। एफ वन में क्या किया है, G T T order, G T T order के बारे में बताना मैं भूल गया। जी टी टी का फुल फॉर्म है गुड टिल ट्रिगर। आप कोई भी स्टॉक प्राइस आपको लगता है, सपोज मैरिको का ये स्टॉक है, अभी करंट प्राइस चल रहा है पाँच सौ रुपये, बट आपको लग रहा है इसका दो सौ रुपये सही प्राइस है, तो आप वो और डाल सकते हैं कि भाई जब इसका दो सौ रुपये प्राइस आए तब ये खरीद जाए, या सात सौ रुपये प्राइस हो तब ये बिक जाए। जी टी टी ऑर्डर एक साल तक वैलिड रहता है, बट आपके वॉलेट में पैसा होना चाहिए, यानी आपके ग्रो अकाउंट के अंदर पैसा होगा तभी आप वो ऑर्डर एग्जीक्यूट हो पाएगा। ये बहुत अच्छा रहता है कि किसी लोग, बहुत सारे लोगों को लगता है कि इसका भी महंगा प्राइस है तो जब इसका सस्ता प्राइस आएगा तभी खरीदेंगे। म्यूचुअल फंड के भी देख सकते हैं यहाँ पे आप, और एफडी भी देख सकते हैं कि एफडी में आपने कितना इन्वेस्ट कर रखा है। एफडी के बारे में बताना थोड़ा सा भूल गया था, उसको अभी आगे कवर करेंगे हम। सबसे पहले हम चलते हैं यहाँ पे एफडी के ऊपर। अब जैसे नीचे आप आएंगे जहाँ पे स्टॉक्स म्यूचुअल फंड होता है वहीं पे एफडी भी होता है। अब यहाँ आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, यहाँ पॉपुलर एफडी दिखा रहा है और यहाँ डैशबोर्ड में आप चेक कर सकते हैं कि कौन कौन से म्यूचुअल फंड या एफडी के अंदर आपने इन्वेस्ट किया हुआ है। ऑल एफडी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिख जाएगा कि कौन सी एफडी आपको कितना परसेंट रिटर्न दे रही है कितने सालों के लिए। बेसिकली दो ही एफडी दिख रही है मेरे को यहाँ पे, इंडसइंड और एक्सिस। यहाँ पे सबसे अच्छी बात यह है कि हज़ार रुपये की भी एफडी हो सकती है। यहाँ पे अगर आप हज़ार रुपये की एफडी करते हैं ट्वेंटी फोर मंथ्स के लिए तो six point seven five percent annum यहाँ पे को इंटरेस्ट मिलने वाला है। यहाँ प्रोसीड जैसे ही करेंगे आप, प्रोसीड पे क्लिक करते ही आपको दिख जाएगा कि कैसे पेमेंट करना है, और पेमेंट मिनटों में होती है दोस्तों। जैसे यहाँ पे देखो गूगल पे, फ़ोन पे या अदर यूपीआई पेमेंट उसके थ्रू आप कर सकते हैं और सीधे वो आपके एफडी में आ जाएगा। बट मुझे नहीं करना तो मैं इसको बैक कर लेता हूँ। अगर आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं एफडी के अंदर भी इन्वेस्ट। यहाँ पे मैच्योर विड्रॉल का भी दे रखा है और भी डिटेल्स यहाँ पे दे रखी है, तो इनको आप अपने आप चेकआउट कर लें। नीचे ढंग से आप इसको देखेंगे तो सही रहेगा। ये तीन ऑप्शन है, जहाँ मोर वाले पे क्लिक करेंगे तो आप एफडी पे पहुँच जाएंगे। अब हम बैक वापस आते हैं बैंक डिटेल्स के ऊपर। यहाँ मैंने दो बैंक ऐड किए हुए हैं, अगर आप चाहें तो और भी बैंक को ऐड कर सकते हैं यहाँ से ऐड बैंक पे क्लिक करके। अब हम चलते हैं तीसरे ऑप्शन पे और तो यहाँ पे हम देखेंगे अब रिपोर्ट्स के ऊपर। दोस्तों एज आ अकाउंटेंट भी ग्रो आपके लिए काम करता है। टैक्स फाइलिंग के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, कैपिटल गेन कितना हुआ म्यूचुअल फंड से, कैपिटल गेन स्टॉक से जो हुआ है, ग्रो बैलेंस जो है, सारी चीज़ें आप डाउनलोड कर सकते हैं जितने भी टाइम के लिए आपको चाहिए। ए टू जेड आपको यहाँ पे रिपोर्ट मिल जाएगी। यानी अगर आप स्टॉक में आप काम कर रहे हैं तो आपको बहुत सारे डेटा मेंटेन करना पड़ता है, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो सारे डेटाज ये मेंटेन करके आपको देगा। यहाँ से सिंपली आपको डेट डालनी है, डाउनलोड करना है और आप अपने सीए या अकाउंटेंट को पकड़ा सकते हैं टैक्स फाइलिंग करते वक्त। तो ये भी एक अच्छा फीचर है जो ग्रो आपको दे रहा है। अगर आप ग्रो में अपना अकाउंट क्रिएट करना चाहते हो तो हमने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसके थ्रू आप क्लिक कर सकते हैं।
तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरीके से आप ग्रो पे अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे, किस तरीके से शेयर्स खरीदेंगे, बेचेंगे, कौन-कौन से ऑर्डर के टाइप क्या होते हैं, किस तरीके से आप कंपनीज़ को फाइंड करेंगे, म्यूचुअल फंड को फाइंड करेंगे, कैसे आप पैसा विड्रॉ करेंगे, कैसे फंड ऐड करेंगे, वो सारी डिटेल्स आपको आज की इस वीडियो में मिल गई होगी। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें और कोई न्यू आपकी कोई क्वायरी है तो उसको आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और अगर अभी, अभी तक आपने अपना डीमैट एंड अकाउंट नहीं ओपन किया तो ग्रो का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है, वहाँ से आप लिंक पे क्लिक करके अपना ग्रो में अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। ऐसी और भी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड वीडियोस के लिए Prabhakar Chaudhary चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much watching guys.